बाला जी के दर्शन के आस लगाए बैटे भक्तों ने गुरुवार को साला सर के दर्वार पहुच कर बाला जी के दर्शन किये भक्तों के चेहरों पर खुशी जलकी सरकार के ओर से जारी की गई नई गाइडलाइस के तहत मंदिर खोलने के अनुमती प्रदान कर दी गई थी इसके तहट गुरुवार सुभा पांच बजे मंदर के पट खोल दिये गए राजी सरकार ने मंदर खोलने के आदेश के तहट गुदुवार को कलेक्टर और सामर्मल वर्मा वा पुलिस अदिक्षम नारायर टोंगर साला सर पहुँचे उन्होंने मंदर कमेटी के पटा अदिकारियों के साथ करीब एक खंडे चर्चा की साला सर बाला जी के दर्शन के आस लगाए बैठे भक्तों ने गुरुवार को साला सर के दर्बार पहुच कर बाला जी के दर्शन किये भक्तों के चहरे पर खुशी छल की सरकार के ओर सी जारी की गई नई गाइडलाइन्स के तहत मंदिर खोलने के अनुमती प्रदान कर दी गई थी इसके तहत गुरुवार सुबा पांच बजे मंदिर के पट खोल दिये गए राजिस सरकार के मंदिर खोलने के आदेश के तहत बुद्धुवार को कलेक्टर सावर्मल वर्मा और पुलिस दिख्षक नाराया टोंगस साला सर पहुचे उन्होंने मंदिर कमेटी के पदादिकारियों के साथ करीब एक घंटे चर्चा की कलेक्टर वर्मा ने बताया कि एक जुलाई को सुबा पांच बजे से साम चार बजे तक बाला जी मंदिर को आम श्रधालू के दर्शनों के लिए खोला जाएगा इसके अलावार अविवार के दिन श्रधालू के लिए पूर्टया दर्शन बंद रहेंगे दर्शन के लिए आने वाले श्रधालू को आड़ी पेसी आर जाज की निगेटिव रिपोर्ट वैक्सीन का पहला डोस लगे हुए का सार्टिफिकट दिखाना होगा जो सरकारी गाड़ लाइन है इसे के अनुसा दर्शन होगे आपके बतादे के दर्शनों के लिए आपको लेक्षिन की पहले डोस बहुत ही ज़रूरी है और यह आपके पास लेक्षिन की जो नहीं लगी हुए है तो आप आठी पीशियर की एक रिपोर्टर वो जो भी आपके लिए प्रशन बंद रहेंगे और शिरिमान जिला क्लेक्टर मोडे और मंदर कमेटी ने मिरने के है कि जो भी आठे द्रसनों के लिए बाला जी के यहां आएंगे उनको दो बज की दूरी मास है जुरूरी और सोचल दिस्टिक का ख्याल रिखते वही इस प्रिवेश दिया दाएका और वो अपना व्यक्षिन का सट्विट दिकागे और द्रसनों के लिए प्रिवेश ले सकेगे यातियों से ज्यादा से ज्यादा निवेदन है कि वह अपना व्यक्षिन कंजी करन साथ मोबाइल में अपडेट रहके और वो शेवाज इतर सुनों में लिए नमकी दीदाएगे